नमस्कार, आज हम संकष्टी चतुर्थी के बारे में बात करेंगे। संकष्टी चतुर्थी का मतलब होता है संकट को हरने वाली चतुर्थी। भगवान गणेश अपने भक्तों की सभी परेशानियों को हर लेते हैं। संकष्टी के दिन भगवान गणेश का व्रत करने से व्यक्ति की हर मनोकामना पूर्ण होती है। मान्यता है कि संकष्टी चतुर्थी के दिन इसकी कथा सुनने से गणपति की कृपा प्राप्त होती है। संकष्टी चतुर्थी हर महीने की कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाई जाती है। पूर्णिमा के बाद आने वाली चतुर्थी को संकष्टी चतुर्थी कहते हैं और अमावस्या के बाद आने वाली चतुर्थी को विनायक चतुर्थी कहते हैं। संकष्टी चतुर्थी को भगवान गणपति की आराधना करके विशेष वरदान प्राप्त किया जाता है। आइए संकष्टी चतुर्थी की कथा सुनते हैं। पौराणिक कथा के अनुसार एक बार माता पार्वती और भगवान शिव नदी के पास बैठे हुए थे, तभी अचानक माता पार्वती की चौपड़ खेलने की इच्छा हुई, लेकिन वहाँ उन दोनों के अलावा तीसरा कोई नहीं था जो इस खेल में निर्णायक भूमिका निभाए। समस्या का समाधान करते हुए शिव और पार्वती ने मिलकर एक मिट्टी की मूर्ति बनाई और उसमें जान डाल दी। शिव पार्वती ने मिट्टी से बने बालक को खेल देखकर सही फैसला लेने का आदेश दिया। खेल में माता पार्वती बार बार भगवान शिव को मात दे रही थीं। चलते खेल में एक बार गलती से बालक ने माता पार्वती को हारा हुआ घोषित कर दिया। इससे नाराज माता पार्वती ने गुस्से में आकर बालक को श्राप दे दिया कि वह लंगड़ा हो जाए। बालक ने अपनी भूल के लिए माता से बार बार क्षमा मांगी। बालक के निवेदन को देखते हुए माता ने कहा कि अब श्राप वापस नहीं हो सकता, लेकिन एक उपाय से श्राप से मुक्ति पाई जा सकती है। माता ने कहा कि संकष्टी वाले दिन पूजा करने इस जगह पर कुछ कन्याएं आती हैं, तुम उनसे व्रत की विधि पूछना और उस व्रत को सच्चे मन से करना। बालक ने व्रत की विधि को जानकर पूरी श्रद्धा पूर्वक संकष्टी का व्रत किया। उसकी सच्ची आराधना से भगवान गणेश प्रसन्न हुए और उसकी इच्छा पूछी। बालक ने माता पार्वती और भगवान शिव के पास जाने की अपनी इच्छा जताई। भगवान गणेश ने उस बालक को शिवलोक पहुंचा दिया, लेकिन जब वह वहां पहुंचा तो वहां उसे केवल भगवान शिव ही मिले। माता पार्वती भगवान शिव से नाराज होकर कैलाश छोड़कर चली गई होती हैं। जब शिव ने उस बच्चे को पूछा कि तुम यहाँ कैसे आए, तो उसने उन्हें बताया कि गणेश की पूजा से उसे ये वरदान प्राप्त हुआ है। ये जानने के बाद भगवान शिव ने पार्वती को मनाने के लिए उस व्रत को किया। इसके बाद माता पार्वती भगवान शिव से प्रसन्न होकर कैलाश वापस लौट आती हैं। भगवान गणपति में आस्था रखने वाले लोग संकष्टी चतुर्थी पर व्रत रखकर उन्हें प्रसन्न करके मन चाहे फल की कामना करते हैं। स्नान करके साफ हल्के लाल और पीले रंग के वस्त्र पहनते हैं। भगवान गणपति के चित्र को लाल रंग का कपड़ा बिछाकर रखा जाता है। भगवान गणेश की पूजा करते समय पूर्व या उत्तर दिशा की तरफ मुंह करें। भगवान गणपति के सामने दिया जलाएं और लाल गुलाब के फूलों से भगवान गणपति को सजाएं।
पूजा में तिल के लड्डू, गुड़, रोली, मोली, चावल, फूल तांबे के लोटे में जल, धूप, प्रसाद के तौर पर केला और मोदक रखें। भगवान गणपति के सामने धूप दीप जलाकर उनका मंत्र से जाप करें। भगवान गणेश आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करें। जय श्री गणेश।